हिंदी दिवस पर निवंद हिंदी दिवस प्रतेक वर्स 14 सितंबर को मनाया जाता है। यह दिन हिंदी वासा की महत्त पुर्णता और उसकी सास्कृतिक धरोहर को मानेता देने के लिए समर्पित है। हिंदी दिवस भारत सरकार द्वारा 1953 में स्तापित किया गया था ताकि हिंदी को उसकी सही पहचान मिल सके और उसे बड़ावा दिया जा सके। हिंदी भारती या उपमहादीब की एक प्रमुख भासा है और इसे 22 विविन्न भारती या भासाओ के परिवार में सामिल किया गया है। यह भारत की आधिकारिक भासा है और संभिदान की आठवे अनसूची में इसका स्थान है। हिंदी का बैपक प्रयुक सरकारी दस्तावे जो नयए पालिका, सिक्षा और मीडिया में होता है। इसके आतिरेक्त हिंदी भारती या फिल्म उद्धोग विशेशकर बली उट का एक प्रमुख वासा है। हिंदी का इतिहास बहुत पूराना है और यहां सस्कृत, प्राकृत और अपभ्रम्स भासाओं के विकास से उत्पन हुई है। यहां भासा बिविन्न साहितिक कृतियों, कभिताओं और गानों के लिए प्रसिद्ध है। हिंदी साहित्य ने राष्ट्र की सास्कृतिक और सामाजिक धरोहर को सम्रिद्ध किया है। हिंदी के प्रमुख लेखक और कभी जैसे एकनलाल चतुरवेदी और हरिवम्स रायवचन ने इस बासा को नई उचाईया दी है। हिंदी ने भारतिय समाज को एक और सहयो की भावना में योगदान दिया है। यह वासा बिविन्न राजियों और सस्कृतियों के लोगों के बीच संबात का माध्यम बनती है। हिंदी के माध्यम से लोग अपनी बिचाधारा और भावनाओं को बैक्त कर सकते हैं और एक दुसरे के साथ जुड़े रह सकते हैं। हिंदी दिवस पर हमें इस बासा के प्रतिय अपनी जिम्मेदारी और सम्मान को समझना चाहिए। यह केवल एक भासा नवल की भारतिय सास्कृती और पहचान का एक महत्य पुर्ण हिस्सा है। हिंदी का सही प्रयोग और उसका सम्रक्षण हमारी जिम्मेदारी है। हिंदी दिवस पर हमें इस भासा के महोत्तों को समझते हुए इसके प्रचार-प्रचार के लिए प्रयासरत रहना चाहिए ताकि यह भासा आने वाली पिडियों के लिए भी जिवेद और प्रासंगिक बने रहे धान्यवाद